चौबीस के सबसे बड़े बदलाव में से एक बदलाव ये भी है किसान भाइयों कि इसमें जो चौदह नौ अट्ठाईस का टायर आता था उसको बदल के कंपनी ने भाई साहब पंद्रह नौ अट्ठाईस का टायर दिया है और वो भी भाई साहब आपको एमआरएफ कंपनी का ही देखने के साथ साथ Johndeere के ट्रैक्टर में फ्रंट बैलेंसिंग को बरकरार बनाए रखने के लिए इसकी जो साइज है कंपनी ने भाई साहब आप देख सकते हैं आधा इंच और बढ़ा दी है, जिससे भाई साहब बैलेंसिंग जो है पहले से भी ज्यादा और प्रॉपर और शानदार मिलने वाली।
उसी के लिए मिल जाता है।
साथ ही जो किसान भाई ट्रैक्टर मॉडिफिकेशन का शौक वगैरह रखते हैं उसके लिए कंपनी ने भाई साहब आप देख सकते हैं यहाँ पर एक्स्ट्रा सॉकेट दे दी है, जिसमें आप फ्यूज वगैरह से कनेक्टिविटी लेके ट्रैक्टर में और बेहतर और शानदार तरीके से ट्रैक्टर को मॉडिफाई करा सकते हैं।
वाली है।
इस बार Johndeere ने जो है ट्रैक्टर की ये जो लोअर लिंकिंग पॉइंटेज है इसको भी थोड़ा सा बढ़ाया हुआ है, जिससे क्या होता था किसान भाइयों पहले इंप्लीमेंट फंसाने के लिए काफी ज्यादा मशक्कत करनी पड़ती थी और भाई साहब इंप्लीमेंट को ज्यादा अंदर तक लेके आना पड़ता था, लेकिन इस बार भाई साहब इसके अंदर भी आपको इंक्रीमेंट मिलता है, जिससे आप अपने ट्रैक्टर के इंप्लीमेंट को बड़ी आसानी से अटैच और डिटैच कर पाएंगे।
अभी
जो 50 एचपी के ट्रैक्टरों में सबसे ज्यादा favourite four wheel drive shaft चल रही है वो है भाई साहब ये वाली फोर व्हील ड्राइव शाफ्ट, क्योंकि किसान भाइयों इस तरह की फोर व्हील ड्राइव शाफ्ट जो होती है ट्रैक्टर को भाई साहब लंबे समय तक आपको यदि आप ट्रैक्टर में पानी में डुबा के भी चलाते हैं ना तो दिक्कत नहीं होती, क्योंकि ये नॉन क्रॉस वाली होती है, ठीक है, क्रॉस वाली में जबकि पानी अंदर जाने का चांस रहता है, लेकिन ये पूरी ऑयल सील्ड होती है। नमस्कार किसान भाइयों, आज की फिर एक नई वीडियो में स्वागत है आप सभी का। किसान भाइयों आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हुए हैं Johndeere कंपनी की तरफ से आने वाला Johndeere का पचास पचास डी फोर व्हील ड्राइव। किसान भाइयों 2024 में कंपनी ने इसके अंदर जो है नए नए बदलाव किए हुए हैं। अब इस ट्रैक्टर के अंदर आपको जो है गियर प्रो भी देखने के लिए मिल जाता है। उससे क्या हुआ है किसान भाइयों, इस ट्रैक्टर के अंदर जो गियर वगैरह का इन्हेंसमेंट है वो काफी अच्छा आपको देखने के लिए मिल जाता है और कंपनी ने भाई साहब इस ट्रैक्टर की टॉर्क को भी इन्हेंसमेंट किया हुआ है। उसी के साथ साथ किसान भाइयों अब आपको इस ट्रैक्टर के अंदर जो पीडीयू पावर है वो भी आपको पहले से बढ़ के देखने के लिए मिल जाती है। क्या कैसी चीजें होने वाली है पूरी और संपूर्ण विस्तृत जानकारी देंगे। यदि आप चैनल पर पहली बार हैं तो वीडियो को लाइक फॉलो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सबसे पहले तो बात करें किसान भाइयों, जैसे कि मैंने बताया पीडीयू के अंदर एनहेंसमेंट हुआ है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी ने भाई साहब इस ट्रैक्टर के अंदर जो पीडीयू है पहले अड़तीस एचपी की आती थी, अभी कंपनी ने इस ट्रैक्टर की पीडीयू पावर बढ़ा के भाई साहब इकतालीस दशमलव दो हॉर्स पावर की कर दी है और इंजन स्पेसिफिक फ्यूल कंजप्शन 270 और एक सौ अंठानवे किलोवाट का ही देखने के लिए मिलता है। उसी के साथ साथ जैसे कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही बताया था कि इसके अंदर जो है भाई साहब टायर साइज के अंदर इन्हेंसमेंट हुआ हुआ है, तो यहाँ पर भी कंपनी ने भाई साहब आप इस ट्रैक्टर के अंदर चौदह नौ अट्ठाईस की जगह भाई साहब पंद्रह नौ अट्ठाईस का टायर लगाया है और अगला भाई साहब आठ तीस बाय बीस का टायर आता था, इसको भी कंपनी ने चेंज करके ये देख सकते हैं नौ पांच बाय बीस का टायर अगला जो है लगा दिया। और भाई साहब पूरा की पूरा जो पेयर है ना कंपनी आपको एमआरएफ का ही लगा के देती है, ठीक है। तो छोटी छोटी चीजों में कंपनी ने काफी अच्छा बदलाव किया हुआ है। उसी के साथ साथ इस ट्रैक्टर के अंदर जो इनलाइन पंप है बॉस कंपनी का वैसे तो इनलाइन पंप है और बॉस कंपनी के इनलाइन पंप की एक बड़ी खासियत होती है कि भाई साहब बॉस कंपनी अपने इनलाइन पंप के अंदर प्लंजर पंप यूज करता है, जिसके कारण इस ट्रैक्टर का जो माइलेज है वो भी काफ़ी ज़्यादा पहले से इन्हेंस हुआ है। इस ट्रैक्टर के अंदर यदि आप किसान भाइयों कृषि इंप्लीमेंट में जैसे रोटर वेटर जैसे बड़े बड़े इंप्लीमेंट भी चलाते हैं, इस ट्रैक्टर के अंदर वैसे बयालीस हॉर्स पावर की ऑलमोस्ट पीटीयू पावर आपको मिलती है। तो भाई साहब अब आप इस ट्रैक्टर के अंदर कहना चाहिए मेरे हिसाब से तो साढ़े छः फीट सात फीट तक का रोटर वेटर बड़े आराम से चला पाएंगे। और एक चीज़ हमेशा ध्यान रखें किसान भाइयों, आप रोटर वेटर चला रहे हैं मिनिमम अड़तालीस ब्लेड का ही रोटर वेटर अपने ट्रैक्टर के अंदर लगाएं। साथ ही साथ किसान भाइयों यहाँ पर यदि मैं बात करूं जैसे कि आपको गियर वगैरह देखने के लिए मिल रहा है, क्योंकि गियर प्रो मॉडल है तो इसके अंदर भी चेंजेस हुआ है। आइए ऊपर की तरफ चलते हैं। तो भाई साहब स्टीयरिंग व्हील भी आपको जो है टोटल चेंज कर दिया गया है। अब आपको इस ट्रैक्टर के अंदर जो स्टीयरिंग व्हील है, छोटा स्पोर्टी स्टीयरिंग व्हील कंपनी ने ऑफर कर दिया है, जिसके कारण भाई साहब अब आप इस ट्रैक्टर को और कंफर्ट या कहना चाहिए आरामदायक तरीके से ऑपरेट करने वाले हैं। उसी के साथ साथ किसान भाइयों ड्राइवर के राइट तरफ यदि मैं बात कर लूँ तो यहाँ पर जो है भाई साहब आपको इस ट्रैक्टर का ड्राफ्ट लीवर और पोजीशन लीवर देखने के लिए मिल जाता है। साथ ही कंपनी ने एक बड़ा ही शानदार फीचर जो कि इस ट्रैक्टर के अंदर लिफ्टोमेटिक है वो भी आपको दिया हुआ है, जिससे आप अपने ट्रैक्टर को किसी सेपरेट नेट में सेट करके लंबे समय तक एक सी एक्यूरेसी के साथ में जुताई बोनी का मजा जो है ले सकते हैं। उसी के साथ साथ ये ट्रैक्टर डबल डिस्ट्रीब्यूटर बॉल्ब के साथ में है, तो यहाँ पर जो है भाई साहब आपको इस ट्रैक्टर के डबल डिस्ट्रीब्यूटर बॉल्ब का लीवर देखने के लिए मिल जाता है। ड्राइवर के राइट तरफ यदि मैं बात कर लूँ तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर के एक दो तीन चार मेन चार गियर देखने के लिए मिल जाते हैं। उसी के साथ साथ मैं बात करूं इसके ब्रेक वगैरह की, तो यहाँ पर जो है कंपनी ने आपको इस ट्रैक्टर के अंदर ऑयल इमर्स मल्टीप्लेटेड ब्रेक्स जो है दिए हुए हैं, जिससे ब्रेकिंग और अच्छी और स्मूथ आपको देखने के लिए मिलेगी। और ड्राइवर के लेफ्ट तरफ बात कर लूं भाई साहब तो यहाँ पर है बड़ा बदलाव, ठीक है। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर के अंदर यदि मैं बात करूं तो ए बी सी तीन गियर देखने के लिए मिलते हैं, जैसे कि हाई लो मीडियम होते हैं ऑलमोस्ट ट्रैक्टरों के अंदर। तो इससे क्या होगा किसान भाइयों, आप इस ट्रैक्टर के अंदर बारह फॉरवर्ड चार रिवर्स गियर के साथ में जो है आप इस ट्रैक्टर को ऑपरेट कर पाएंगे। और यहीं पर कंपनी ने रिवर्स का गियर दिया हुआ है। उसी के साथ साथ किसान भाइयों Johndeere के ट्रैक्टर के अंदर पीटीयू के अंदर खास तौर से भाई साहब बहुत खास तौर से ख्याल रख के बनाया जाता है। तो क्योंकि भाई साहब ये मल्टी यूटिलिटी ट्रैक्टर है तो उस हिसाब से कंपनी ने इस ट्रैक्टर को डिजाइन किया हुआ है। तो इस ट्रैक्टर के अंदर आप 540 इकोनॉमिक, 540 स्टैंडर्ड, जब आपको लग रहा है कि भाई साहब हमें ट्रैक्टर में ज़्यादा राउंड की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, कम राउंड की ज़रूरत है, या भाई साहब आपको ट्रैक्टर के अंदर डीजल सेव वगैरह करना है तो आप 540 इकोनॉमिक मोड में चला सकते हैं। पीटीयू के अंदर भी जो है आपको इस ट्रैक्टर का इंडिपेंडेंट क्लच ही देखने के लिए मिल जाता है। उसी के साथ साथ किसान भाइयों ये जो ट्रैक्टर है आपको मैं दिखा रहा हूँ फोर व्हील ड्राइव, तो फोर व्हील ड्राइव का जो लीवर है आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पर फ्यूल टैंक कैपेसिटी के अंदर थोड़ा सा भाई साहब कारस्तानी की गई है। अभी Johndeere ने कुछ पिछले दिन कुछ जो ट्रैक्टर आए थे उसके अंदर पचास डी मॉडल में फाइबर का टूल बॉक्स देना स्टार्ट कर दिया था, लेकिन भाई साहब उसको डिसकंटिन्यू करके I think John Deere ने फिर से इस ट्रैक्टर के अंदर देख सकते हैं लोहे का ही कहना चाहिए भाई साहब टूल बॉक्स देना ऑफर कर चुका है। ये भी अच्छी बात है। तो मुझे तो सबसे अच्छे इस ट्रैक्टर का स्टेयरिंग व्हील लगा, जिससे भाई साहब ट्रैक्टर के अंदर जो कंफर्ट है कहीं ना कहीं इन्हेंस हुआ है। और यहाँ पर जैसे कि मैं बात कर लूँ भाई साहब, आपको ये जो है भाई साहब डिफरेंशियल लॉक देखने के लिए मिल जाता है। सीट वगैरह जो है आपको इस ट्रैक्टर के अंदर मल्टी एडजस्टेबल देखने के लिए मिल जाएगी। अभी इस ट्रैक्टर के अंदर चौदह नौ अट्ठाईस के टायर आते थे किसान भाइयों, लेकिन पंद्रह नौ अट्ठाईस टायर के साथ भी मैं आप इस ट्रैक्टर के फेंडर के नीचे जो गैप है काफ़ी अच्छा बरकरार है, देख सकते हैं। जिसके कारण किसान भाइयों जब आप इस ट्रैक्टर के अंदर पड़लिंग जैसे कामों को करेंगे तो ये ट्रैक्टर काफ़ी अच्छी और बेहतर परफॉर्मेंस देगा और अंदर जो मिट्टी वगैरह चोक होने की समस्या है वो भी आपको देखने के लिए नहीं ही मिलेगी। उसी के साथ साथ यहाँ पर जो लोअर लिंकेज पॉइंटेड है, यहाँ पर कंपनी ने इसके साइज को करीब करीब पाँच से छः इंच एनहेंस किया हुआ है, जिसके कारण अब आप इस ट्रैक्टर के अंदर जो इम्प्लीमेंट वगैरह फंसाने में थोड़ी बहुत दिक्कत परेशानी होती थी वो खत्म हो गई है। आप इम्प्लीमेंट बड़ी आसानी से इस ट्रैक्टर के अंदर अटैच और डिटैच कर पाएंगे। उसी के साथ साथ इस ट्रैक्टर के अंदर जो एक्सल वगैरह है आप देख सकते हैं कंपनी ने प्लेनेटरी ड्राइव रियर एक्सल दिया हुआ है, जिसके कारण भाई साहब ये ट्रैक्टर झटके वगैरह नहीं लगते और एक लंबी और अच्छी लाइफ आपको जो है इस ट्रैक्टर के अंदर देखने के लिए मिल जाती है। साथ ही साथ किसान भाइयों यहाँ पर जैसे कि यदि आपको ट्रैक्टर के अंदर एलईडी लाइट जैसी कनेक्टिविटी लेनी है तो extra additional separate socket wire वगैरह आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। और एक चीज़ का विशेष तौर से ध्यान रखें किसान भाइयों, इसके अंदर आपको अर्थिंग नहीं दिया जाता, सिर्फ भाई करंट यानी कि फेस दिया जाता है। तो जब भी आप <clears throat> यहाँ से लाइट्स वगैरह उठाते हैं तो अर्थिंग कहीं ना कहीं ट्रैक्टर के अंदर या ट्रॉली वगैरह में जो भी इंप्लीमेंट फंसा उसके अंदर दे सकते हैं। हैवी ड्यूटी कंपनी फिटेड आपको डबल डिस्ट्रीब्यूटर बॉल्ब देखने के लिए मिल जाते हैं। जैसे मल्टी प्लाउ जैसे इंप्लीमेंट्सों को आप इस डिस्ट्रीब्यूटर बॉल्ब की सहायता से ऑपरेट करने वाले हैं। और पीटीयू के अंदर भाई साहब यदि मैं बात कर लूँ तो यहाँ पर कंपनी ने भाई साहब इस ट्रैक्टर के अंदर इकतालीस दशमलव दो हॉर्स पावर की पंद्रह गियर स्पीड यानी कि भाई साहब बारह फॉरवर्ड चार रिवर्स गियर के साथ में आने वाली मल्टी गियर स्पीड की पीडीयू ऑफर की हुई है। उसी के साथ साथ इस ट्रैक्टर के अंदर लिफ्ट कैपेसिटी यदि मैं बात करूं तो अठारह सौ से ऑलमोस्ट दो हज़ार लगभग लगभग किलोग्राम की क्षमता वाली देखने के लिए मिल जाती है। तो भाई साहब कैसा लगा आपको Johndeere के ट्रैक्टर में आए ये पाँच छः बदलाव, एक टायर साइज का, एक स्टेयरिंग का, और भाई साहब उसी के साथ साथ फ्रंट में बैलेंसिंग एडजस्टमेंट का, है ना, साथ ही भाई साहब लिफ्ट का, कैसे लगे ये पाँच से छः John Deere पचास पचास डी गियर प्रो मॉडल के बदलाव? कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, फॉलो, चैनल को सब्सक्राइब। जय जवान जय किसान।